वो नज़र से गुज़र जाया करते हैं, वो नज़र से गुज़र जाया करते हैं, वो सितारे अक्सर टूट जाया करते हैं। वो नज़र से गुज़र जाया करते हैं, वो सितारे अक्सर टूट जाया करते हैं। कुछ लोग दर्द को बयां नहीं होने देते, कुछ लोग दर्द को बयां नहीं होने देते, बस चुपचाप बिखर जाया करते हैं। तेरी आरज़ू मेरा ख्वाब है, तेरी आरज़ू मेरा ख्वाब है, जिसका रास्ता बहुत ख़राब है। तेरी आरज़ू मेरी ख्वाब है, जिसका रास्ता बहुत ख़राब है। मेरा ज़ख्म, मेरे ज़ख्म का अंदाज़ा ना लगा, मेरे ज़ख्म का अंदाज़ा ना लगा, दिल का हर पन्ना दर्द की किताब है। हम उम्मीदों की दुनिया बसाते रहे, हम हम उम्मीदों की दुनिया बसाते रहे, वो भी पल पल हमें आजमाते रहे। हम उम्मीदों की दुनिया बसाते रहे, वो पल पल हमें आजमाते रहे। जब मोहब्बत में मरने का वक्त आया, जब मोहब्बत में मरने का वक्त आया, हम मर गए और वो मुस्कुराते रहे। रोने की सज़ा न रुलाने की सज़ा है, रोने की सज़ा न रुलाने की सज़ा है, ए दर्द मोहब्बत को निभाने की सज़ा है। सुनिएगा कि रोने की सज़ा न रुलाने की सज़ा है, ए दर्द मोहब्बत को निभाने की सज़ा है। हंसते हैं तो आँखों से निकल आते हैं आंसू, हंसते हैं तो आँखों से निकल आते हैं आंसू, ये उस शख्स से दिल लगाने की सज़ा है। हादसे इंसान के संग मस्खरी करने लगे, हादसे इंसान के संग मस्खरी करने लगे, लफ्ज़ कागज़ पर उतर जादूगरी करने लगे। हादसे इंसान के संग मस्खरी करने लगे, लफ्ज़ कागज़ पर उतर जादूगरी करने लगे। कामयाबी जिसने पाई, कामयाबी जिसने पाई उनके घर बस गए। सुनिएगा, बड़ी बेहतरीन है नवयुवकों के लिए कि कामयाबी जिसने पाई उनके घर बस गए, जिनके दिल टूटे वो आशिक शायरी करने लगे। हादसे इंसान के संग मस्खरी करने लगे। क्या लाजवाब बातें हैं कि हादसे इंसान के संग मस्खरी करने लगे, लफ्ज़ कागज़ पर उतर जादूगरी करने लगे, और कामयाबी जिसने पाई, और कामयाबी जिसने पाई उनके घर बस गए, और जिनके दिल टूटे वो आशिक शायरी करने लगे।
Hello friends, this is Vijayraj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. तो आइए आज हम लोग प्राचीन भारत का ये अंतिम पाठ है जिसको हम लोग आज पढ़ने का प्रयास करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि बिहार पुलिस का एग्जाम बहुत जल्द यानी डेट भी आ चुकी है, तो अब हम लोग बिल्कुल तन्मयता के साथ पूरा लगन के साथ पढ़ाई करें और खासकर जीके का काफी इंपॉर्टेंस है, इसलिए जीके पर ज्यादा ध्यान दे। नहीं तो आइए शुरुआत करते हैं। लास्ट है प्राचीन भारत का। आपको पता है कि हमारे जो भारत का इतिहास उसको तीन भागों में पढ़ना है, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत। तो आज हम लोग प्राचीन भारत का अंत करेंगे, उसके बाद शुरू होगा मध्यकालीन भारत और फिर शुरू होगा आधुनिक भारत। अगर इतना तैयारी हो जाती है तो आपकी इतिहास की तैयारी बिल्कुल मानी जाती है कि हो गई। नहीं तो सीमावर्ती राजवंशों का उदय, देखिए जब आपके ही घर के लोग आपस में लड़ने लगते तो क्या होता है, जो पड़ोसी होते हैं वह आपकी बातों को मानने से इनकार करने लगते हैं, यही ना करते हैं। बिल्कुल एक बात और समझिएगा, अगर बाय चांस कोई ऐसा व्यक्ति है जो अपने घर को संभाल के रखता है तो क्या होगा, आसपास के लोग भी उसको सपोर्ट करते हैं। उसी प्रकार से हमारे देश में भी होता है, जब किसी राजवंश का जो मेन शासक होता है अगर वह कमजोर पड़ने लगता है तो बाहरी लोग उस पर क्या करना शुरू कर देते हैं, हमला करना शुरू कर देते हैं। और कहां से करेंगे, एक डायरेक्ट तो राजधानी में हमला नहीं होगी, हमला कहां से होगी, किनार से होगी। तो उसी प्रकार से जब भारत में जो था दिल्ली की सरकार, भारत में जो मगध है, दिल्ली है, या जो मेन सरकार था उसकी सत्ता जब कमजोर होने लगी तो उसके बाद सीमावर्ती राजवंशों का क्या होने लगा, उदय होने लगा। यानी सभी चारों तरफ से अब छोटे-छोटे राजा आना शुरू कर दिए। तो आज हम लोग इसके अंतर्गत पढ़ेंगे, उस वंश का नाम है यादव वंश। शुरुआत करते हैं आपके। तो यादव वंश सबसे पहले जानते हैं, आप जानते हैं कि यादव वंश की जो स्थापना करने का श्रेय जाता है, जो इस वंश के संस्थापक है या स्थापक है, उसका क्या नाम था, भिल्लम पंचम। क्या था, भिल्लम पंचम जो था वही इस वंश के क्या थे, संस्थापक थे। और इस वंश की जो राजधानी थी, इस वंश की राजधानी जो थी उसका नाम है देवगिरी। क्या नाम है उसका, देवगिरी, करेक्ट है। और इसके जो प्रमुख शासक थे, इस वंश के जो प्रमुख शासक है उसका नाम है सिन्हज, ठीक है। सिन्हज जो थे इसके प्रमुख शासक माने जाते हैं, ठीक है। और इस वंश का जो अंतिम स्वतंत्र शासक जो थे, स्वतंत्र का मतलब वह किसी पर निर्भर नहीं थे, वह खुद अपना शासन व्यवस्था चलाते थे और उनका नाम था रामचंद्र। स्वतंत्र शासक थे इस वंश के। और एक बात और बात कर दूं कि एक जो हिजरा था, नहीं, जिसका नाम था मलिक कफूर, मलिक कफूर एक हिजरा था ये, नहीं, जिसने रामचंद्र ने क्या कर दिया, उसके सामने आत्मसमर्पण, मलिक कफूर के सामने आत्मसमर्पण कौन कर दिया था? रामचंद्र, यानी हार गया था। नहीं तो ध्यान रखिएगा, अभी हम लोग जानकारी ले रहे हैं कुछ वंश, किस वंश के बारे में, यादव वंश के बारे में, जिसमें आपने देखा कि इसमें रामचंद्र जो थे बहुत ही स्वतंत्र शासक तो थे, लेकिन मलिक काफूर के सामने इनको क्या करना पड़ा, आत्मसमर्पण करना पड़ा। और अब हम लोग इसके बाद एक नया वंश की बात करेंगे और उसका नाम है काकतीय वंश। कौन सा वंश? आइए अब शुरुआत करते हैं यादव वंश के बाद काकतीय वंश की बात करते हैं। देखिए ये सारा जो है ना काकतीय वंश के बारे में जानकारी लेते हैं। काकतीय वंश के समझेगा, इसके जो संस्थापक है, काकतीय वंश के जो संस्थापक है उनका नाम है बीटा प्रथम। बीटा प्रथम, इन्होंने इस वंश का स्थापना किया और सबसे शक्तिशाली शासक अगर काकतीय वंश का हुए तो उसका नाम है, पता है आपको, उनका नाम है गणपति। गणपति, गणपति जो थे सबसे शक्तिशाली शासक थे। और इन्होंने क्या किया, तो इन्होंने एक बड़ी अपनी राजधानी को, ये जो थे गणपति, इसने काकतीय वंश की राजधानी को कहाँ पे रखा, वारंगल में रखा। वारंगल इसने अपनी राजधानी को बनाया, ठीक है। तो बस देखिए ये सब जो है ना सीमावर्ती राज्य, छोटे-छोटे राजा है, छोटे-छोटे दिन तक काम किए, ज्यादा कुछ कर नहीं पाए, आए और गए नहीं। इसलिए हम लोग केवल इनका स्थापक, जो संस्थापक है वह जाने और अंतिम शासक भी सबका जानकारी नहीं है, नहीं तो शक्तिशाली की बात कर लेंगे और राजधानी की बात करेंगे, तीन चीजों का आप लोग ख्याल रखते चलेंगे। अगला एक और वंश की बात कर ले, वह वंश है होयसल वंश। होयसल वंश। अब होयसल वंश के बारे में जानते हैं थोड़ा सा। सबसे पहले, ठीक है, इसके जो संस्थापक है, इसके जो स्थापना किए हैं, उनका नाम क्या था? द्वार समुद्र। द्वार समुद्र इस इनका नाम है, ठीक है। और
अंतिम थे ना सर।
ध्यान दीजिएगा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सॉरी सॉरी सॉरी। इस वंश की जो स्थापना की उसका नाम है विष्णुवर्धन। विष्णुवर्धन इस वंश के संस्थापक है और यह कहां से आया है? यह भी एक यादव वंश की ही शाखा है, यादव वंश का ही एक शाखा था। और अंतिम जो इसका शासक है, होयसल वंश जो है, इसका अंतिम जो शासक है जिनका नाम है वल्लाल तृतीय। बल्लाल तृतीय जो है इसका अंतिम शासक है, ठीक है। और इसी को फिर इसको भी कौन हरा दिया? मलिक काफूर ने। इसका मतलब मलिक काफूर जो थे काफी शक्तिशाली व्यक्ति थे, नहीं? और एक तो उन्होंने रामचंद्र को भी हराया और फिर किसको हरा दिया? होयसल वंश के अंतिम राजा नहीं, अंतिम शासक बल्लाल को भी। और होयसल वंश की राजधानी कहाँ थी? तो द्वार समुद्र। द्वार समुद्र इस वंश की राजधानी थी, ठीक है। और चूंकि मलिक कपूर इसको भी हरा दिया है तो इसका भी कहानी क्या हो चुका है? समाप्त। हार गया तो कुछ बचेगा। और इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट वंश आता है जिसका नाम है पाल वंश, काफी इंपॉर्टेंट पाल वंश। पाल में गो लगा दीजिए तो बन जाएगा गोपाल। गोपाल गाय को पालने वाला नहीं, संस्थापक, यानी पाल वंश के संस्थापक का नाम है गोपाल। बहुत बेहतरीन शासन है इनका, ठीक है। और इन्होंने इस वंश की जो स्थापना किया था 750 ईस्वी में किया था। और इसकी राजधानी कहाँ पे थी? अपना ही बिहार के मुंगेर जिला में, मुंगेर जिला में। इतना ही नहीं, सबसे इंपॉर्टेंट है उदंतपुरी विश्वविद्यालय, बहुत इंपॉर्टेंट। पूछेगा उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया? गोपाल। याद कर लीजिएगा, उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना करने का श्रेय किसको जाता है? गोपाल को जाता है। कुछ याद हो चाहे ना हो, यह जरूर याद रखिएगा, उदंतपुरी गोपाल, उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना गोपाल। और इसी इसी वंश का एक प्रतापी राजा था, बहुत बेहतरीन, जिसका नाम था, क्या नाम था पता है? धर्मपाल। विक्रम विश्वविद्यालय, विक्रमशिला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। विक्रमशिला विश्व विश्वविद्यालय की स्थापना जो किए हैं उसका नाम क्या है? धर्मपाल। इस दोनों में कंफ्यूजन आ जाता है, याद रखिएगा। विक्रम का धर्म, विक्रम का धर्म। और उदंतपुरी की स्थापना कौन किया था? गोपाल। उदंतपुरी विश्वविद्यालय गोपाल, गोपाल नहीं, ऐसे भी गो में ओ आता है, गो ओ आता है ना, ओ, तो याद रखिएगा गो ओ यानी उदंतपुरी विश्वविद्यालय गोपाल। और बच गया विक्रम तो उसमें धर्मपाल अपने आ जाएगा, करेक्ट है। उसके बाद और इसके जो अधिकांश राजा हुए वह सब बौद्ध धर्म को मानने वाला था। कौन धर्म को मानने वाला था? बौद्ध धर्म के ये लोग मानने वाले थे। तो दो क्वेश्चन सबसे ज्यादा आज तक पूछा है, उदंतपुरी विश्वविद्यालय तो गोपाल याद रहेगा, और विक्रमशिला तो धर्मपाल। तो इस चीज को आप याद रखिएगा, समझे। और इसका जो प्रतापी शासक हुआ था, ठीक है, कौन सा? धर्मपाल। तो सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, तो फिर हम बातों को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। आशा करते हैं कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो अब हम इसके बाद सेन वंश की बात करेंगे। बढ़िए आगे, सेन वंश की बात करेंगे अब हम लोग। सेन वंश, आइए सबसे पहले जानते हैं सेन वंश के बारे में कि सेन वंश जो है इसके जो संस्थापक है उनका नाम क्या है? सामंत सेन। और केवल आप लोग लिखने का और पढ़ने का ही काम नहीं करेंगे, दिमाग में भी क्या करेंगे, और ये दिमाग में तभी आएगी जब आप बार बार रिवीजन करेंगे, नहीं तो उसके बाद समझिएगा इसका प्रमुख जो शासक हुए थे, प्रमुख मतलब जिसने कुछ काम किया, उनका नाम था लक्ष्मण सेन। लक्ष्मण सेन। और ये जो लक्ष्मण सेन है बंगाल का अंतिम शासक था। पूछेगा कि बंगाल का अंतिम शासक कौन था? लक्ष्मण सेन, जो कि सामंत सेन संस्थापक थे सेन वंश के, उसके एक प्रमुख शासक थे। नहीं, एक बात और समझिएगा कि जो सेन वंश है एक पहला राजवंश है जिसने क्या किया था, अभिलेख हिंदी में उत्कीर्ण करवाया था। ठीक है, यानी सेन वंश जो है यह पहला राजवंश था यह पहला राजवंश था जिसने क्या किया था? अभिलेख को किसमें खुदवाया था? जिसने अभिलेख हिंदी में उत्कीर्ण करवाया था। हिंदी में उत्कीर्ण करवाया, खुदवाया। आप जानते हैं ना अभिलेख के बारे में? अभिलेख क्या होता है? जो मिट्टी, पत्थर यानी पाषाण, ताम्र धातु या ताम्रपत्र जिसको बोलते हो, उस पर खुदाई करके नहीं, अपने समय के जो कार्य होते हैं राजनीतिक जीवन, धार्मिक और सांस्कृतिक, उसके बारे में खुदवाई करवाई जाती है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? अभिलेख कहते हैं। पुरातत्व तो होता है जो जमीन के अंदर से खुदाई करके निकाली जाती है, नहीं तो पहले जो अभिलेख लिखे जा, अभिलेख की शुरुआत कौन किया था? अशोक ने, जो ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि, अरमाइक लिपि नहीं में लिखा था। लेकिन इन्होंने जो लिखवाया वह किसमें लिखवाया? हिंदी में इन्होंने लिखवाया। ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी इनकी, सेन वंश के शासकों की। ठीक है, तो पूछेगा कि कौन ऐसा राजवंश था जो सबसे पहले क्या किया था, हिंदी में अभिलेख को उत्कीर्ण करवाया था, तो उसका नाम आएगा कहां पे? सेन वंश। अब इसके जो राजधानी थी सेन वंश की, वह राजधानी कहां थी? नदिया। नदिया लखनौती, यही ना था। यानी नदिया कहां पड़ेगा? लखनौती में। ठीक है, उसके बाद आप एक और बात जाने कि इस वंश का विशेषता एक ही सबसे इंपॉर्टेंट है जो याद कर लीजिएगा, वह यही है कि अभिलेख किस भाषा में लिखवाया गया? हिंदी में इसका लिखा गया था। तो सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और आगे अपने बुक से क्या कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा सारे वंश को। तो सीमावर्ती राज्यों का अभ्युदय जो था उसको हम यहीं पे क्या करते हैं, समाप्त करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, सब्सक्राइब और लिंक को शेयर कर दीजिए। तो मिले फिर एक और वीडियो के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, बी एंजॉय, कीप वॉचिंग।